हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसी चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Arithmetic Progression, जिसका नाम है AP। शॉर्ट फॉर्म में तुम बहुत लोग सुनोगे AP, GP, HP। तो उसमें सबसे पहला AP है, ये Arithmetic Progression. तो स्टार्ट करते हैं Arithmetic Progression. इससे पहले मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि तुमने पहला वाला लेक्चर देख रखा है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। एक ऐसा PROGRESSION जिसमें जब हम लोग एक सीरीज लिखना स्टार्ट करें, जैसे नंबर्स लिखना स्टार्ट करें, तो होगा क्या, देखो सपोज मेरे पास एक एग्जांपल है two plus three, five plus three, eight plus three, eleven plus three, fourteen plus three, seventeen, और इसी तरीके से ये सीरीज चलता जा रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले तुमसे कोई पूछेगा कि भाई इस सीरीज का सबसे खास बात क्या है, तू बता यार, तो तुम क्या बताओगे? तुम बोलोगे सर यहाँ से यहाँ जाने में मैंने थ्री को ऐड किया है सर, फिर यहाँ से भी यहाँ जाने में मैंने थ्री को ऐड किया है, यहाँ से यहाँ जाने में मैंने थ्री को ऐड किया है, यहाँ से भी यहाँ जाने में थ्री को ऐड किया है। बेसिकली हर अगला टर्म पिछले टर्म से तीन ऐड करके आ रहा है। इसको अब दूसरे तरीके से सोचते हैं, ऐसा बोल सकते हैं कि आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म का जो वैल्यू है फाइव माइनस टू कितना आ रहा है, थ्री। सिमिलरली एट माइनस फाइव कितना आ रहा है, थ्री। सिमिलरली इलेवन माइनस एट कितना आ रहा है, थ्री। एंड फोर्टीन माइनस इलेवन कितना आ रहा है, थ्री। सिमिलरली सेवनटीन माइनस फोर्टीन कितना आ रहा है, थ्री। एंड लाइक दिस चलता जाएगा। तो बेसिकली हो क्या रहा है, हर दो कंजिक्यूटिव टर्म का डिफरेंस कितना है, थ्री है, थ्री है, थ्री है। तो अब कंजिक्यूटिव टर्म का डिफरेंस जब बोलेंगे तो हम लोग बोलेंगे डायरेक्शनल है। डायरेक्शनल क्या है कि हमें ये चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि हमेशा आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म। ऐसा भी नहीं करेंगे कि पीछे वाला टर्म माइनस आगे वाला टर्म, मतलब टू माइनस फाइव अगर करना स्टार्ट करें तो माइनस थ्री आ जाएगा। सिमिलरली फाइव माइनस एट करेंगे तो माइनस थ्री आ जाएगा। हमें ये नहीं देखना है, हमें क्या देखना है, आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म, आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म। तो ये जो सीरीज होगा इसको बोला जाएगा दिस इज एन AP। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक और एग्जाम्पल ले लेंगे, one three five seven nine eleven and like this. ये एक सीरीज चल रहा है। तुम बोलोगे सर आपने तो सिर्फ ऑड नंबर्स लिख दिए, ठीक है यार ऑड नंबर लिख दिया चलेगा, लेकिन तुम इस सीरीज को आइडेंटिफाई तो करो। तुम देखो हर आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म का वैल्यू कितना, 2। सिमिलरली 5 में से 3 जाएगा तो कितना आएगा, 2। सिमिलरली 7 में से 5 जाएगा तो कितना आएगा, 2। सिमिलरली 9 में से 7 जाएगा तो कितना आएगा, 2। 11 में से 9 जाएगा तो कितना आएगा, 2। बेसिकली हर अगला टर्म 2 ऐड करने पे आ रहा है, तो ये भी सीरीज कैसा कहलाएगा, AP. मतलब बेसिकली ऐसे सीरीज जिसमें हर अगला टर्म या फिर हर दो कंसेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस एक वैल्यू कांस्टेंट आ रहा है। हर दो कंसेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस अगर कांस्टेंट आ रहा है तो वो क्या कहलाएगा, AP. अच्छा, ऐसा एक एग्जांपल देखो, एग्जाम्पल है अपना बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही सिंपल सा। Suppose 1 4 7 10 14 17 and like this. क्या ये AP है? बहुत बच्चे जोश में आके बोल देंगे यस। अभी ध्यान से देखते हैं, 4 में से 1 जाएगा तो कितना आएगा, 4 माइनस 1 3। अच्छा, 7 में से 4 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 3। 10 में से 7 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 3। यहाँ तक तो कोई दिक्कत ही नहीं था, लेकिन जैसे ही 14 में से 10 माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, 4। क्या डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट रहा? तुम बोलोगे नो सर। जब डिफरेंस कांस्टेंट नहीं रहा तो क्या ये AP है? तुम बोलोगे नो सर। तुम बोलोगे not an AP. ठीक है, ये AP नहीं है। तो अभी तक शायद तुम लोगों को समझ में आ चुका होगा कि एक ऐसा सीरीज जिसमें दो कंसेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट हो उसको AP बोला जाता है। इसको चाहो तो इंग्लिश में लिख भी सकते हो कि सीरीज और progression in which difference of two consecutive terms are equal, और ये कंसेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस जो होगा वो डायरेक्शनल होगा। ठीक है, मतलब एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही फॉलो करेंगे। तो एक ऐसा सीरीज जिसमें दो कंसेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट आ रहा है वो AP कहलाता है। ओके, अभी आप ध्यान से देखना, एंड वो जो डिफरेंस है, जैसे कि यहाँ पे डिफरेंस कितना आ रहा है दो कंसेक्यूटिव टर्म में, पहले वाले एग्जाम्पल में 3, दूसरे वाले एग्जाम्पल में डिफरेंस हमेशा कितना आ रहा है, तुम बोलोगे 2। अच्छा, तो ये इस डिफरेंस का कोई नाम है क्या? बोलेंगे हाँ, इस डिफरेंस को बोला जाता है common difference, and that difference is called कॉमन डिफरेंस, ठीक है। कॉमन डिफरेंस को शॉर्ट फॉर्म में सी डी लिखेंगे और इसका जो सिंबल यूज करेंगे हम लोग पूरा चैप्टर में वो स्मॉल डी होगा और कभी कभी कैपिटल डी, ठीक है। मोस्टली हम लोग स्मॉल डी यूज करेंगे। स्मॉल डी का मतलब हो गया वो कॉमन डिफरेंस है। ओके, तो ये था अपना एपी। एक सीरीज को एपी आइडेंटिफाई करना है, तुम बहुत ही आसानी से अब कर पाओगे। कोई भी सीरीज दे दूँ, पूछ लो क्या ये एपी है, तो तुम बहुत ही आसानी से बता पाओगे भाई डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट आ रहा है, दिस मीन्स वो एपी है। अगर नहीं आ रहा है दिस मीन्स वो एपी नहीं है, सिंपल सी बात, ठीक है। तो अगला देखते हैं हम लोग जनरल एपी। एक जनरल एपी लिखूं मैं अगर, कोई भी एपी इसी चीज को रिजेंबल करेगा, ठीक है। तो एक अगर मैं जनरल एपी लिखूं तो वो कैसा दिखेगा सोचो। अगर मैं बोलूं इस एपी का सपोज फर्स्ट टर्म, अच्छा फर्स्ट टर्म को टी वन भी बोल सकते हैं। अगर first term first term A के बराबर हो, मान लेते हैं ए के बराबर है, कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस जिसको हम लोग स्मॉल डी भी बोलते हैं या फिर सी डी बोलते हैं, ठीक है, वो अगर डी के बराबर है, मैंने बोला सपोज एक सीरीज है जिसका पहला टर्म ए है, उस सीरीज का कॉमन डिफरेंस डी है, तो वो एपी कैसा दिखेगा? तो तुम बोलोगे सर पहला टर्म अगर ए है, पहला टर्म तो ए है, लेकिन दूसरा टर्म क्या होगा? सोचो दूसरा टर्म क्या होगा अगर कॉमन डिफरेंस डी रहा है तो। तुम बोलोगे सर ए प्लस डी। ऐसे कैसे? तुम बोलोगे सर एपी का मतलब यही होता है कि हमेशा लास्ट वाले टर्म में कॉमन डिफरेंस ऐड कर दो, आगे बढ़ जाओगे। या फिर सर ऐसे सोचो, इन दोनों का जब डिफरेंस कैलकुलेट करोगे तो एग्जैक्टली डी आना चाहिए। अच्छा ए प्लस डी में से अगर सर ए माइनस कर दोगे तो आएगा कितना? डी आएगा, एकदम सही बात है। अच्छा इसी सीरीज का तीसरा टर्म कैसा आएगा? तुम बोलोगे अब तो simple A plus two D. ऐसे कैसे सर? देख लो ना, ए प्लस टू डी में से ए प्लस डी को सब्ट्रैक्ट करो तो ये कितना आएगा देखो, तुम बोलोगे सर डी आएगा। ओके, तो ऐसा ही चलता जाएगा आगे। हाँ आगे ए प्लस थ्री डी, आगे ए प्लस फोर डी, और इसी तरीके से ए पी चलता जाएगा। अच्छा ये वाला टर्म कैसा है? फर्स्ट टर्म टी वन, ये वाला टर्म कौन सा है? सेकेंड टर्म टी टू, ये वाला टर्म कौन सा है? थर्ड टर्म टी थ्री, ये वाला टर्म कौन सा है? फोर्थ टर्म टी फोर, ये वाला term fifth term T five. अच्छा अगर तुमसे कोई बोले टी सिक्स बताओ तो तुम बता पाओगे क्या? तुम बोलोगे हाँ sir A plus five D. अच्छा टी सेवन बोले तो ए प्लस सिक्स डी। इसी तरीके से मैं कोई भी nth term पूछूं, मान लेते हैं ये last term which is T N है, वो कैसा दिखेगा, सोचो एक मिनट। तुम बोलोगे सर ए तो मुझे दिखेगा ही, A plus something into D होगा। अब समथिंग इंटू डी क्या होगा उसी के बारे में सोचना है सर, सोच लेते हैं। अच्छा, पहला टर्म में ए प्लस जीरो डी था क्या? तुम बोलोगे हाँ। दूसरा टर्म में A plus one into D था क्या? बोलेंगे हाँ। तीसरा टर्म में A plus two into D था क्या? हाँ। चौथे टर्म में A plus three into D था क्या? समझ में आ रहा है कुछ? क्या समझ में आ रहा है? टी वन निकाला तो डी के आगे जो वैल्यू था वो क्या था? जीरो, वन से एक कम। जब टी टू निकाला तो डी के आगे जो वैल्यू था वन था, टू से एक कम, थ्री से एक कम, फोर से एक कम, फाइव से एक कम, तो एन से एक कम। समझा? तो यहाँ से तुम्हें पता चल जाएगा किसी भी AP का अगर जनरल टर्म निकालना है तो वो क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D. ये रिप्रेजेंट करेगा टी एन को, nth term को। अच्छा, अब nth term में कोई टी वन निकालना चाहे तो वो एन की वैल्यू क्या पुट करेगा, वन पुट करेगा, one minus one into D which is A. अच्छा, कोई टी टू निकालना पड़े तो एन की वैल्यू क्या पुट करेगा, टू पुट करेगा, two minus one into D which is A plus D. अच्छा, टी थ्री निकालना हो तो एन के जगह वो क्या पुट करेगा, थ्री पुट करेगा, three minus one into D which is A plus two D. इसी तरीके से सपोज टी टेन निकालना हो तो एन के जगह वो क्या पुट करेगा, टेन, तो ten minus one into D A plus nine D. तो लाइक दिस चलता जाएगा। बेसिकली अब तुमसे कोई पूछ ले भाई टी फिफ्टी वन कितना होगा, तुम बहुत ही आसानी से बोल लोगे ए प्लस फिफ्टी डी। कैसे कैसे कैसे, एक बार एन के जगह क्या पुट करो, फिफ्टी पुट करो, fifty minus one into D. तो basically A plus N minus one into D is the nth term. ये AP का सबसे पहला फॉर्मूला है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को अप्लाई कैसे करते हैं बहुत ही आसानी से सीख लेंगे। अब देखो एग्जाम्पल के थ्रू। एग्जाम्पल नंबर वन देखना ध्यान से। हमारे पास एक सीरीज गिवन है ऐसे three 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 six, या फिर ऐसे चलो three seven eleven fifteen nineteen like this, ठीक है। अच्छा, क्या ये AP है? तुम बोलोगे हाँ sir, this is an AP. अच्छा, इस AP का पहला टर्म कितना है?
ए, और पहला टर्म का वैल्यू कितना है? थ्री। अच्छा, इस AP का कॉमन डिफरेंस कोई पूछे तो कितना है? तुम बोलो थ्री माइनस सेवन कितना है? फोर। इलेवन माइनस सेवन कितना है? फोर। फिफ्टीन माइनस इलेवन कितना है? फोर। नाइनटीन माइनस फिफ्टीन कितना है? फोर। दिस मीन्स अगर ये AP है तो इसका कॉमन डिफरेंस कितना? फोर। अच्छा, इस AP का मेरे पास पहला टर्म पता है, कॉमन डिफरेंस पता है। अब कोई मेरे से पूछे भाई टी फाइव बता दो, तुम बोलोगे टी फाइव क्या होगा? A plus five minus one into D which is A plus four D. हाँ, तो ए की वैल्यू कितनी है? Three, four D, four into four, तो ये कितना आ गया? Three plus sixteen which is nineteen. अरे वाह, नाइनटीन तो यहाँ था। क्या ये पांचवा टर्म था? बोलेंगे हाँ देख लो था। ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा। आहा हा हा। अभी तुमसे कोई पूछे कि भैया टी इलेवन बताओ, टी इलेवन का मतलब क्या होता है? टी इलेवन का मतलब होता है ग्यारहवा टर्म बताओ, इलेवेंथ टर्म बताओ। इलेवेंथ टर्म कितना होगा? A plus eleven minus one into D which is A plus ten D which is three plus ten into four which is forty three. Wow. अच्छा, अब तुमसे कोई पूछे ए फिफ्टी वन, इक्यावन वाला नंबर वाला टर्म बताओ, तुम बोलोगे A plus fifty one minus one into D which is A plus fifty D which is three plus four into fifty which is two zero three. ओ वाओ। तो इस सीरीज का मुझे क्या पता चल गया, कोई भी टर्म निकाला जा सकता है। अगर तुमसे कोई पूछ ले भाई टी वन जीरो वन, एक सौ एक नंबर पे जो टर्म आएगा वो कितना आएगा, तो तुम बोलोगे सर वो आएगा one zero one minus one into D. तो ये आ गया sir A plus hundred D which is three plus hundred into four which is four zero three. बहुत ही आसान, कोई भी टर्म निकाला जा सकता है इस सीरीज का। हाँ, तो ये AP था, इसीलिए ये फॉर्मूला याद रखना है कि AP का जो nth term होता है वो होता है T N is equal to A plus N minus one into D, जहाँ पे ए क्या कहलाता है पहला टर्म, डी क्या कहलाता है कॉमन डिफरेंस, एन क्या है nth term. ठीक है, तो nth term निकालना तो बहुत ही आसान। एक और question number two, question number two देखना ध्यान से। मेरे पास एक AP है, सपोज स्टार्ट हुआ थर्टी वन से, उसके बाद आया ट्वेंटी सेवन, उसके बाद आया ट्वेंटी थ्री, उसके बाद आया nineteen, and dot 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 चलता जा रहा है।
तुमसे सबसे पहला क्वेश्चन यही मैं पूछ रहा हूं कि भाई ये AP है या नहीं। तुमने बोला है। क्यों है? क्योंकि सर डिफरेंस हमेशा सेम आ रहा है। कैसे कैसे? देखो सर 27 माइनस थर्टी वन कितना आ रहा है सर? माइनस फोर। अच्छा 23 माइनस ट्वेंटी सेवन कितना आ रहा है सर? Minus four. 19 minus twenty three कितना आ रहा है सर? माइनस फोर। अच्छा क्या प्लस फोर ले या माइनस फोर ले? तो याद रखना हमेशा आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म, आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म इज कॉमन डिफरेंस, पीछे वाला टर्म माइनस आगे वाला term is not the common difference. अच्छा तो इस सीरीज का कॉमन डिफरेंस नेगेटिव है, माइनस फोर है, हाँ इसीलिए तो ये सीरीज घटता हुआ दिख रहा है, डिक्रीजिंग AP. देखो वैल्यू घटता जा रहा है, पहले थर्टी वन था, उससे कम हो गया, और कम हो गया, और कम हो गया, आगे और कम होता जाएगा। एक टाइम आएगा जब ये नेगेटिव में जाना स्टार्ट हो जाएगा। अच्छा ऊपर में जो हमने एग्जाम्पल्स किए उसमें जो भी AP यूज किया था हमने, उसमें वैल्यू बढ़ता जा रहा था, वो इंक्रीजिंग AP था, ये डिक्रीजिंग AP है। जिस AP का कॉमन डिफरेंस पॉजिटिव होगा वैल्यू बढ़ती जाएगी, जिस AP का कॉमन डिफरेंस नेगेटिव होगा वैल्यू कम होती जाएगी। ओके, तो इस AP का अगर मैं पहला टर्म तुमसे पूछूं तो तुम बता दोगे थर्टी वन। इस AP का मैं कॉमन डिफरेंस पूछूं तो तुम बता दोगे माइनस फोर। ये तो आना ही चाहिए तुम्हें बताना। ओके, आगे फिर क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन मेरा ये है कि which term, which term is the first negative term, first negative term and what is the value of that term. तुम्हें बताना है कौन सा टर्म पहला नेगेटिव टर्म होगा और उस टर्म का वैल्यू कितना होगा। ओके, क्या नेगेटिव टर्म आएगा? बोलेंगे हाँ, घट रहा है तो आएगा ही। ओके, तो ये कैसे पता करेंगे, सोचो एक सेकंड के लिए। पहला नेगेटिव टर्म बोला जा रहा है। अच्छा, पॉजिटिव से नेगेटिव, कोई नंबर पॉजिटिव से पॉजिटिव से पॉजिटिव से नेगेटिव में चला गया, मतलब वो किससे पास हुआ? जीरो से पास हो गया। पहले वो जीरो से बड़ा था, अब वो जीरो से छोटा हो गया। तो इसका करने का दो तरीका है। एक तरीका तो ये है कि मान लेते हैं nth term is negative, Nth term is negative, that is T N is negative. तो दो तरीका है, एक तो तुम ऐसे बोलोगे टी एन लेस देन जीरो हो जाए, टी एन लेस देन जीरो के लिए एन की वैल्यू फाइंड आउट कर लो, एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका जो ईजियर है, T N is equal to zero देख लेते हैं ना। T N is equal to zero कहाँ आ रहा है, इनइक्वालिटी सॉल्व करना अगर डिफिकल्ट लगता है तो इज इक्वल टू जीरो देख लेंगे। अच्छा, T N is equal to zero, T N है क्या, A plus N minus one into D, इसकी वैल्यू जीरो किस एन पे आ रही है वो देख लेते हैं। ए कितना था थर्टी वन, एन ही तो निकालना है, डी कितना है minus four is equal to zero, thirty one okay minus four N plus four is equal to zero. यहाँ से I can see four N की वैल्यू आ गई थर्टी फाइव, एन की वैल्यू आ गई thirty five upon four, which is eight point something, four into eight thirty two, three zero, eight point seven something, ठीक है। इसका मतलब ऐसे सोचो टी एट पॉइंट सेवन के आगे वाला जस्ट टर्म टी नाइन रहा होगा और पीछे वाला जस्ट टी एट रहा होगा। हाँ, अच्छा टी एट पॉजिटिव रहा होगा, हाँ, टी एट पॉइंट सेवन तो जीरो हो गया, हाँ, इसका जस्ट अगला टर्म नेगेटिव हो गया होगा, हाँ। मतलब बेसिकली जब ये सीरीज लिख रहे हो तुम T one, T two, T three, T four, T five, T six, T seven, T eight, T nine, T ten, like this ये सीरीज जाएगा। हाँ सर, पहला टर्म थर्टी वन है, उसके बाद ट्वेंटी सेवन है एंड लाइक दिस जाएगा। हाँ सर। अब मैंने टी एन की वैल्यू जीरो से इक्वेट की तो एन की वैल्यू एट पॉइंट सेवन आ गई, which doesn't exist. Eight point seventh term थोड़ी ना होता है, आठवां टर्म होता है या नौवां टर्म होता है। अच्छा, एट पॉइंट सेवन टर्म जीरो आ गया, मतलब क्या है, जीरो कहीं इनके बीच में आया, मतलब जीरो इस सीरीज में कभी आ ही नहीं सकता है। अगर ये इंटीग्रल वैल्यू आता तब तो बोलते जीरो आएगा, लेकिन इंटीग्रल वैल्यू आया ही नहीं। दिस मीन्स ये वाला टर्म कैसा रहा होगा, यहाँ से पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, ये लास्ट पॉजिटिव टर्म रहा होगा, लास्ट पॉजिटिव टर्म। ये भी पूछा जा सकता है कि लास्ट पॉजिटिव टर्म बताओ, एंड ये फर्स्ट नेगेटिव टर्म रहा होगा।
समझ में आ रहा है? ये फर्स्ट नेगेटिव टर्म रहा होगा एंड इसके बीच में कहीं जीरो आ गया 8.7। ठीक है, एक बात सोचो, अगर ये 8 आ जाता है एग्जैक्टली, सपोज टी एट आ जाता तो इसका मतलब क्या होता, टी एट जीरो था, टी सेवन पॉजिटिव था, टी नाइन नेगेटिव था, लेकिन 8.7 आया, दिस मीन्स जीरो कोई टर्म नहीं है इस सीरीज में। ठीक है, तो यहाँ से I can say ninth term, ninth term is the first negative term, ninth term is the first negative term and उसकी वैल्यू कितनी होगी वो भी निकालना था। तो a plus nine minus one eight into D कितना आ गया, thirty one minus thirty two which is minus one. Ninth term की वैल्यू माइनस वन रही होगी। ठीक है, तो ये इजी ही क्वेश्चन था और बहुत ही आसानी से हमने कर भी लिया। ओके, एक और क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन, ठीक है, बोला कि for an AP, for an AP, कोई भी एक एपी है जिसका टर्म कैसा दिख रहा है, T one, T two, T three, T four, T five, like this, ये एक एपी चल रहा है। ठीक है, अच्छा बुक्स में देखोगे बहुत जगह टी वन के जगह वो लोग ए वन भी यूज कर लेते हैं, A one, A two, A three, A four, A five, like this. एक एपी है जिसका पहला टर्म ए वन है, दूसरा टर्म ए टू है, तीसरा टर्म ए थ्री है। मैंने तो T one, T two, T three use कर लिया। बोला गया है एक एपी है जिसके लिए कुछ कंडीशन है। क्या कंडीशन है? If T four upon T six is equal to two, T four upon T six is equal to two, then T six upon T eight कितना होगा, या फिर T six upon T ten कितना होगा, ये निकालना है। ठीक है, ओके, यही क्वेश्चन है, करते हैं। बोला है भैया एक एपी है, उस एपी का अगर T four upon T six दो टर्म का रेशियो गिवन है टू, तो किसी और दो टर्म का रेशियो कितना होगा। ध्यान से सोचना। अब मैं बोलूंगा एपी तो सिंस गिवन ही नहीं है, T one T two T three given है, तो मैं क्यों ना एक जनरल एपी मान लूं। मैं बोलूं suppose first term is A and common difference is D, A comma D मानूंगा तो टी फोर की वैल्यू कितनी आएगी, ए प्लस थ्री डी, divided by T six की वैल्यू कितनी आएगी, ए प्लस फाइव डी, उसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, टू। यहाँ पे हेरा फेरी करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ए प्लस थ्री डी की वैल्यू कितनी आ गई, two times A plus five D. अच्छा, तो यहाँ से we can see A plus three D की वैल्यू कितनी आ गई, two A plus ten D. A को मैं आर एच एस में ले जाता हूँ, तो यहाँ से three D minus ten D की वैल्यू आ गई टू ए माइनस ए, और we can say that A की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस सेवन डी। इसको रख लिया, जो भी इंफॉर्मेशन गिवन था उसका यूज करके मेरे पास एक कंडीशन आ गया जो है A is equal to minus seven D. अब उन्होंने पूछा है what is the value of T six upon T ten, यही पूछा था ना, हाँ। टी सिक्स कितना होगा, तुम बोलोगे sir A plus five D. T ten कितना होगा sir, A plus nine D. Okay, और ए की वैल्यू कितनी है सर, ए की वैल्यू माइनस सेवन डी है, आगे फाइव डी रहने दिया सर, माइनस सेवन डी है, आगे नाइन डी रहने दिया सर, ऊपर तो आ रहा है माइनस टू डी सर, नीचे तो आ रहा है टू डी सर, ये तो माइनस वन आ गया। इसका मतलब T six upon T ten कितना है, माइनस वन। एक और क्वेश्चन, थोड़ा सा लेवल अच्छा रहेगा इस क्वेश्चन का। बोला गया for an AP, for an AP if, क्या क्या गिवन है देख लो, T M is one upon N, T N is one upon M, then find A comma D and T M plus N. A comma D का मतलब फर्स्ट टर्म बताओ इस एपी का, इस एपी का कॉमन डिफरेंस बताओ, अगर ये दोनों कंडीशन गिवन है तो। इस क्वेश्चन को ध्यान से समझते हैं। क्वेश्चन में बोला भाई तुम्हारे पास कोई भी एपी है जिसका पहला टर्म कितना है ए, जिसका कॉमन डिफरेंस कितना है डी। अब उस उसी एपी का mth term, mth term की वैल्यू कितनी है one upon N, nth term की वैल्यू कितनी है वन अपॉन एम। तो तुमने बोला भाई मेरे पास जो सीरीज है उसका अगर मैं टी एम निकालूं तो वो फॉर्मूला से a plus m minus one into D आता है। तुम बोलोगे हाँ, और उसकी वैल्यू उन्होंने कितनी दी है वन अपॉन एन। इसी तरीके से अगर मैं फॉर्मूला से टी एन निकालूं तो वो कितना आता है a plus n minus one into D, और उसकी वैल्यू कितनी दी हुई है वन अपॉन एम।
ये पहला इक्वेशन है, ये दूसरा इक्वेशन है। याद करो लीनियर इक्वेशन चैप्टर में सिखाया गया था, दो इक्वेशन हो दो वेरिएबल हो कैसे सॉल्व किया जाता है। क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा होगा ए से ए कैंसल आउट हो गया, zero plus m minus one into d minus n minus one into d is equal to one upon n minus one upon m. बहुत ही प्यार से सिंप्लीफाई करेंगे हम लोग। इधर d कॉमन है, ब्रैकेट के अंदर क्या गया, m minus one minus n minus one is equal to, इधर तुम m और n एलसीएम लोगे तो क्या जाएगा, m minus n. देखना d यहाँ से आ गया m minus one minus n plus one is equal to m minus n upon m n. अब तुमने बोला d m minus n is equal to m minus n upon m n. अब एक क्वेश्चन में एक चीज ऐड कर लो, it is given that m is not equal to n, m और n बराबर नहीं है, ठीक है। सिंस m और n बराबर नहीं है तो m माइनस एन जीरो नहीं है तो कैंसिल आउट होगा। d की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन अपॉन एम एन। अच्छा, अगर d आ चुका है तो किसी भी पहले वाले इक्वेशन या दूसरे वाले इक्वेशन में डाल दो, a आ जाएगा। हाँ, पहले वाले इक्वेशन को देखो क्या था, a plus m minus one into d is equal to one upon n, ये पहला वाला इक्वेशन था। इसमें मैं d की वैल्यू कितना पुट करूंगा, इसमें मैं d की value one upon m n put करूंगा। ओके, तो यहां से I can see m into one upon m n is one upon n minus one upon m n is equal to one upon n. One upon n का कटा, यहाँ से a minus one upon m n is equal to zero और a is equal to one upon m n. अच्छा, मतलब a की वैल्यू भी one upon m n I, d की वैल्यू भी one upon m n आई। अब a और d दोनों बराबर है, हमें क्या और निकालना है, T m plus n. T m plus n होता कितना है, a plus m plus n minus one into d. A की वैल्यू है वन अपॉन एम एन, ये है m plus n minus one, one upon m n. दोनों में कितना common, one upon m n, bracket के अंदर गया one plus m plus n minus one, one minus one cut गया, बचा सिर्फ एम प्लस एन, नीचे बचा m n, T m plus n भी आ गया। एक बार JEE मेन में सेम क्वेश्चन में उन्होंने पूछा था ए माइनस डी की वैल्यू बताओ, तो ए माइनस डी कितना आएगा, जीरो आएगा।
तो ये था nth term. हमने इस लेक्चर में क्या सीखा, हमने देखा कोई भी अगर मेरे पास एक जनरल AP हो, सबसे पहले तो AP क्या होता है वो सीख लिया। उसके बाद अगर एक जनरल AP हो तो उस AP का nth term क्या होगा, कॉमन डिफरेंस क्या होता है, उसके बाद nth term common difference का एक फार्मूला सीख लिया, T N is equal to A plus N minus one into D. वहाँ से हमने दो चार एग्जाम्पल किए। अब अगले वीडियो में हम लोग समेशन देखेंगे, उसके बाद और भी बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे, उसके बाद AP खत्म हो जाएगा। चलो ऑल the best, पढ़ते रहो, मचाते रहो।